हेलो गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल SahilMark में। तो गाइस आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि लिमिट क्रॉस का सच्चाई और ये आ, सबसे बैड न्यूज़ है आप लोगों के लिए, क्योंकि आ, मुझे आ, दो तीन दिन पहले ये पता चला है कि लिमिट क्रॉस आ, के नाम पे बहुत ज़्यादा लोग पैसे ले रहे हैं अपडेट कराने के लिए। ठीक है, तो मैं आप लोगों को इसकी सच्चाई बता रहा हूँ और आपको क्या नहीं करना है कि आपका लिमिट क्रॉस ना हो। तो अगर आपका लिमिट क्रॉस था, सही हो गया है, या आपका लिमिट क्रॉस अभी नहीं हुआ है, एक आप Aadhar card है, तो आपको ये ज़रूरी है वीडियो देखने के लिए, नहीं तो आगे जाके आप लोगों को ये प्रॉब्लम हो सकता है गाइस। ठीक है, तो एक मेरे दोस्त हैं, ठीक है, वो मतलब उनका लिमिट क्रॉस हो गया था और उनको पता नहीं था कि लिमिट क्रॉस अपडेट भी होता है यूडीआई के गाइडलाइन के तहत, ठीक है, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के वजह से, ठीक है। तो उनका मैं पूरा डिटेल से बताऊंगा कि इन्होंने मतलब रीजनल ऑफिस चार बार गए हैं, लखनऊ गए थे, वहाँ पे आने जाने से, से, से सब चीज़ मतलब उन्होंने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म या यूडीआई के वहाँ जो होते हैं उनसे मिल के बात किया कि सर हमारा इतने दिन से प्रॉब्लम है, ये हो रहा है, हमारा अपडेट नहीं हो रहा है, हम क्या कर सकते हैं। ठीक है, ये साइबर कैफ़े पे भी गए और ये लोग कोई बोला कि दिल्ली जाना पड़ेगा, कोई बोला लखनऊ जाना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं आप लोगों को पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ कि अगर आपका लिमिट क्रॉस अपडेट नहीं हो रहा है, ठीक है, दो दिन में कोई भी अपडेट नहीं करा सकता है, ठीक है, सिवाय हम लोग के, और हम लोग भी अपडेट कराते हैं जिनका बहुत ज़्यादा अर्जेंट रहता है उनका सिर्फ, ठीक है। तो दो दिन में कोई अपडेट नहीं करा सकता, ये मैं आप लोगों को चैलेंज देता हूँ। और बहुत से चैनल पर आपको ये मिलेगा कि मैं अपडेट करा दूंगा, ये अपडेट करा दूंगा, ठीक है, तो आप लोग को उनके चक्कर में नहीं पड़ना है। मैं आपको एकदम लीगल तरीका बताता हूँ। और ये सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ, ये लिमिट क्रॉस अपडेट का और सच्चाई बता दूं। देखो, ये आधार ऑपरेटर जितने लोग हैं, ये लोग एक गलती कर रहे हैं कस्टमर के साथ में, क्या कि जैसे मान लीजिए आप Aadhar card में डेट ऑफ बर्थ अपडेट कराने के लिए गए, ठीक, या आप नेम अपडेट कराने के लिए गए, या आप एड्रेस वगैरह या मोबाइल नंबर अपडेट कराने के लिए गए, ठीक। तो जब आप आधार सेंटर पे जाते हो तो आधार ऑपरेटर ये लोग गलती कर रहे हैं। अगर आप एक आधार अपडेटर ऑपरेटर हैं और यूसीएल चलाते हैं तो ये वीडियो आप लोग देख लो, क्योंकि आप लोगों के थोड़ा लापरवाही की वजह से जितने भी कस्टमर हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। तो आप लोग प्लीज़ ऐसी गलती ना करें, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा सुनने में आया है और हमारे पे कमेंट मैसेज वगैरह सब चीज़ आता है कि सर मैंने आधार सेंटर पे गया था या यूसीएल सेंटर पे गया था, वहाँ पे हमको नेम अपडेट कराना था, लेकिन उन्होंने नेम और डेट ऑफ बर्थ में भी मेरा एक दो साल का अपने आप ऑटोमेटिक उसमें बढ़ा दिया है। तो आप लोगों को ये गलती नहीं करना है, क्योंकि आप लोगों के वजह से किसी की लाइफ बर्बाद हो सकती है। जैसे कि जिसको आर्मी में भर्ती लेना है, ये गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है, और ये प्राइवेट जॉब में दिक्कत हो जाती है। जैसे मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ अलग है, आधार में डेट ऑफ बर्थ अलग है, तो उसके लिए जब आपका जॉब लगता है तो ये डॉक्यूमेंट को मैच किया जाता है, देखा जाता है कि सारा डिटेल आपका फिक्स है कि नहीं है, या आपको पीएफ निकालना है या आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखे जाते हैं। और जैसे बहुत लोग अरेंज मैरिज करते, लव मैरिज करते हैं, तो उसमें कोर्ट में ये एज का मतलब डिफरेंस नहीं होना चाहिए, सेम सेम होना चाहिए। तो इसके वजह से भी बहुत सारे लोगों को दिक्कत होता है। तो ऑपरेटर लोग, आप लोग यही गलती हो जो, जो आधार सेंटर चलाते हैं लोग या यूसीएल चलाते हैं, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग कस्टमर को ऐसे परेशान ना करो, क्योंकि बहुत सारे लोग जानबूझ के तो नहीं करते हैं, लेकिन मिस्टेक हो जाता है। लेकिन आपको क्या करना है मैं आप लोगों को ये बता दे रहा हूँ, ठीक है, कि आप लोगों को ये गलती ना हो। और आप कस्टमर लोग भी जो मतलब जिसको आधार में कुछ भी update कराना हो, जैसे आधार सेंटर पे गए तो आपको क्या चीज़ पे ध्यान रखना चाहिए ताकि आपका लिमिट क्रॉस ना हो। और जैसे मान लीजिए आप किसी का नेम ही मिस्टेक हो जाता है, तो किसी का स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है, एक अक्षर इधर उधर, तो उसके वजह से आपको काफ़ी दौड़ना पड़ता है, परेशान होना पड़ता है, ठीक है। तो आप लोगों को ये जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है, ये यूसीएल वाले हों या कस्टमर हो, ठीक है। तो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, क्योंकि बहुत कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा इस वीडियो में, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि आधार से रिलेटेड, पासपोर्ट से रिलेटेड जिन भाइयों को प्रॉब्लम हो उनका हेल्प किया जाता है और हर प्रकार की सॉल्यूशन आधार और पासपोर्ट का सॉल्व किया जाता है गाइस, ठीक है। तो आप लोग को मैं बता दूं, जैसे आधार ऑपरेटर जो होते हैं लोग, इनसे गलतियां क्या होती है। जैसे आपके पास कोई कस्टमर आया और उसको नेम update कराना है, ठीक है, मान लीजिए एग्जांपल बता रहा हूँ, दीपक है और आपने उसका दीपक नाम लिख दिया। तो दीपक में क्या होता है, पहले आप जब update कर रहे हो, जब रिक्वेस्ट उसमें डाल रहे हो, ठीक है, मान लो दीपक कुमार है तो दीपक दीपक कुमार और सिंह लगाना है, तो उसके थ्रू आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी होना चाहिए, उसके थ्रू तभी तो आप update करा सकते हैं। पैन कार्ड हो गया, निर्वाचन हो गया, ठीक है, तो इससे update कराना पड़ता है। तो क्या होता है कि जब आप लोग update करते हो तो जो कस्टमर होता है उससे एक बार चेक नहीं कराते हो आप लोग, जो भी होगा आप टाइप करके डाल दोगे और उसको स्लिप दे दोगे, वो बेचारा तो ध्यान देगा नहीं, लेके जाएगा, जब update हो जाएगा तब बोलेगा सर मैंने तो ये तो मिस्टेक हो गया। और कितने लोग ये करते हैं कि नेम update कराने के लिए आया और उसका डेट ऑफ बर्थ भी एक साल बढ़ाती है, तो ये गलती ऑपरेटर लोग का है, क्योंकि ये परेशान कर रहे हैं सभी लोगों को और इसके वजह से लिमिट क्रॉस हो जा रहा है बहुत सारे लोगों का। और उसके बाद से ये लोग कह रहे हैं कि इतना पैसे लगेगा, उतना पैसा लगेगा तब अपडेट होगा, तो आपको परेशान होना पड़ रहा है, लखनऊ जाना पड़ेगा या दिल्ली जाना पड़ेगा। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखें। और जो ऑपरेटर लोग हैं, आधार सेंटर वाले हैं, सीएससी वाले हैं, ठीक है, तो एक आप रीजनल ऑफिस अगर गए होगे या दिल्ली या लखनऊ जब गए होगे तो आप लोग देख सकते हो जो काउंटर होता है ऑपरेटर का, जैसे नेम अपडेट, फिंगरप्रिंट वगैरह रखा रहता है, तो आपके पास एक कस्टमर बैठा रहता है। एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे मैं नेम अपडेट कराने के लिए गया और वहाँ पे जो होता है यूडीआई एम्प्लॉयर यहाँ बैठा रहेगा और कस्टमर लोग वहाँ, तो उसको जो अपॉइंटमेंट रहता है वो देखा जाता है कि हाँ इसमें क्या मतलब आपको अपडेट कराना है। उसके बाद से आपका फिंगरप्रिंट और आपका डॉक्यूमेंट जो होता है स्कैनिंग होता है और दो स्क्रीन लगा होता है, जो एक आप हमारे पास रहेगा, ऑपरेटर देखेगा कि क्या अपडेट हो रहा है, एक उस साइड रहेगा कस्टमर के साइड में, ताकि ये देख सके कि आपका कोई यहाँ से तो मिस्टेक नहीं हो रहा है ना। जैसे नेम स्पेलिंग या मान लो 2002 करना है तो आप 2003 कर दिए भूल के, तो ये मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि आपके थोड़ा सा मिस्टेक से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना कर, करना पड़ रहा है लोगों का। तो इस बात पे ध्यान दीजिए आप लोग, ठीक है। तो जिन भाई लोग सीएससी आधार सेंटर चलाते हैं या लैपटॉप में ये सब कर रहे हैं लोग, उनके वजह से ये ज़्यादा Aadhaar card limit cross सब लिमिट क्रॉस हो रहा है। तो आप लोग को ध्यान देना है, एक कंप्यूटर जो सिस्टम होता है वो आप सीधे कस्टमर के सामने लगाओ, उनके तरफ लगाओ, ताकि उसमें जो भी आप टाइपिंग कर रहे हो या अपडेट के लिए रिक्वेस्ट डाल रहे हो तो उसमें दिखे उन लोगों को भी कि क्या आप उनके डॉक्यूमेंट में मतलब क्या ऐड कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा होना चाहिए ताकि ये जितने आपके कस्टमर लोग हैं तो उनका मतलब ये प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो उसके बाद से आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना होगा। अगर आप नहीं भी चेंज करते हो तो जहां ऑपरेटर जैसे लैपटॉप लेके बैठे हैं लोग, वहाँ पे टाइप कर देते हैं, ये खुद टाइप कर देते हैं मिस्टेक नेम में या एज में एक साल बढ़ा देते हैं लोग, आपको तो देखना नहीं होता है क्योंकि आप लोग आगे बैठे होते हो। जब आपको स्लिप मिलता है, अपडेट होता है तो आप लोग ध्यान देते हो। तो ध्यान देना आप लोगों को अपडेट कराने से पहले कि सर देख लेना कि आ, कोई गड़बड़ ना हो, ठीक है। तो इस चीज़ पे ध्यान रखिए। और जितने लोग सेंटर चला रहे हैं ये ज़रूरी है कि आप डबल स्क्रीन लगाओ ताकि ये कस्टमर के सामने ये दिखे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को भी कुछ पूछना है, कोई परेशानी है आधार और पासपोर्ट से रिलेटेड, या आपको मतलब आ, कुछ हेल्प चाहिए लिमिट क्रॉस के आ, नेम हो गया, जेंडर हो गया, तो आप एक बार ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा, ठीक है। मैं आपको उस टॉपिक पे वीडियो ला दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.